हेलो गाइस, आप सभी लोगों का एक बार फिर से स्वागत है हमारे नए वीडियो में। आज हम इस वीडियो में बात करेंगे European T10 cricket league के group c के मैचों के बारे में, जो आज के दिन का चौथा मैच है और group c का चौथा मैच है। यह खेला जाएगा गैम्बलर्स एससी वर्सेस अफियन कार हाइसर एसएचएस के बीच। ठीक है, मैच की टाइमिंग है 10 बजे स्टार्ट होएगा, 3 मार्च 2024 आज ही के दिन। वेदर है क्लियर है बिल्कुल। काटमा ओवल स्पेन में खेला जा रहा है वेन्यू। इस टूर्नामेंट पर ही, इस टूर्नामेंट के सभी मैच इसी वेन्यू पर है। pitch report देखें तो एक आर्टिफिशियल पिच है जिसके बिहेवियर में कुछ भी चेंज नहीं आता है और बैटर और बॉलर के लिए दोनों के लिए सेम है। एवरेज स्कोर देखें तो 130 से 140 बन सकता है। यह स्कोर जब बनेगा जब गैम्बलर एससी बैटिंग करेगी तो पहले, अगर उसकी टीम पहले बैटिंग करेगी तो ज़्यादा स्कोर के चांस कम है। ठीक है, बात करते हैं वेन्यू रिकॉर्ड की तो लगभग 29 मैच हो चुके हैं इस वेन्यू पे, जिस पे 14 जीते हैं बैटिंग फर्स्ट करने वाली टीम ने और 15 जीते हैं सेकंड बैटिंग करने वाली टीम ने। तो दोनों के लिए बराबर है, कोई भी बैटिंग बॉलिंग करे अच्छी टीम होएगी वो जीतेगी। वीडियो को आप पूरा देखना बिना स्किप करें ताकि आपको सभी प्लेयरों के बारे में जानकारी हो जाए। और हमने इन्हों के दोनों टीमों के लास्ट मैच के स्कोर, स्कोर बोर्ड भी लिखा है और बैटिंग ऑर्डर भी उसी के हिसाब से सेट करा है ताकि आपको पता भी पड़ जाए कि कौन किस नंबर पर बैटिंग कर रहा है और किसने कितनी परफॉर्मेंस दी है। ठीक है, और कितने ओवरों की गेंदबाजी करी है और कितने रन मारे। इसलिए वीडियो को बिना स्किप करे देखना और पूरा देखना। ठीक है, और हमारे टेलीग्राम चैनल से भी ज्वाइन कर लेना ताकि आपको इस मैच से रिलेटेड सारी अपडेट मिल जाएगी, टॉस अपडेट, बैटिंग ऑर्डर और साथ ही इनों का जो लाइनअप आएगा वो मिल जाएगा कि कोई चेंज हुआ है तो कहाँ कहाँ खेल रहा है वो प्लेयर और कोई नए प्लेयर आएंगे तो उसके स्टेट्स। साथ ही हमारी फाइनल टीम भी आपको वहाँ पर ही मिलेगी। तो वीडियो को पूरा देखना बिना रुके, बिना स्किप करे। और बात करते हैं गैम्बलर सी एस सी की, जिन्हों की तरफ से पिछले मैच में कुलदीप गोलिया ने ओपनिंग करी थी। इसका ओवरऑल रिकॉर्ड देखें तो नब्बे टी नब्बे टी टेन में ग्यारह सौ बारह रन बनाए बाईस की एवरेज से। रिसेंट फॉर्म देखें तो ग्यारह रन है इसके पहले मैच में, जो रिसेंट फॉर्म लिखी है वो पिछले मैच की है। इसके बाद है मयंक धारजी, जिसने जीरो रन पर आउट हो गया था, पर या आज के मैच में एक अच्छा पिक है। ठीक है, क्योंकि सामने वाली टीम वीक है और या ओपनिंग कर रहा है और अच्छे शॉट खेलता है, तो यह आज के मैच में परफॉर्मेंस दे सकता है। डिफरेंशियल के तौर पर आप इसको जरूर टीम में रखना। ठीक है, बीस मैच में दो सौ अंठानवे रन बनाए सत्रह की एवरेज से। इसके बाद है अमनदीप खाकुर, बावन मैच में पाँच सौ सत्तर रन बनाए सोलह की एवरेज से और चार ओवर की गेंदबाजी करवाते हुए दो विकेट लिए। पहले मैच में सात रन की पारी खेली। यहाँ भी अगर टीम बैटिंग करती है इनों की तो आप इसको भी कंफर्म ले सकते हो, क्योंकि नंबर तीन पर बैटिंग कर रहा है और चेजिंग करती है तो इसकी टीम, तो आप इसके साथ भी जा सकते हो। ठीक है, क्योंकि ऐसा ज़्यादा उम्मीद नहीं है कि सामने वाली टीम ज़्यादा स्कोर बना पाएगी, तो इनों के तीन चार प्लेयर ही चेजिंग कर लेंगे अगर इनकी टीम पहले फील्डिंग करेगी तो। इसके बाद अंकुश कुमार, यह एक अच्छा ऑलराउंडर है और कैप्टनसी वाइस कैप्टनसी का पिक है। इकतालीस मैच में छः सौ नब्बे रन बनाए चौबीस की एवरेज से, साथ ही उनसठ ओवर की गेंदबाजी करवाते हुए पचपन विकेट लिए। पहले मैच में इसने आठ रन बनाए, साथ ही एक ओवर की गेंदबाजी करवाते हुए विकेट लेस गया। उसके बाद है करणवीर सिंह, एक कैप्टनसी पिक है, लोग कैप्टन बनाएंगे लेकिन आप इस मैच में इसको कैप्टन ज़्यादा मत बनाना, क्योंकि नंबर छः पर, पाँच पर बैटिंग करना है, बॉलिंग तो करवा रहा है, पर नंबर पाँच पर बैटिंग की उम्मीद आज के मैच में कम है कि इसकी बैटिंग आ पाएगी, क्योंकि ऊपर के बैट्समैन है वो ज़्यादा चांस है कि वो ज़्यादा अच्छा परफॉर्मेंस दे सकते हैं। तो आपको कैप्टन बनाना है तो अंकुश कुमार को बना सकते हैं, या फिर आपके लिए डिफरेंशियल के तौर पे कुलदीप घोलिया भी एक अच्छा पिक है, ठीक है। और इसका करणवीर का रिकॉर्ड देखें तो एक पहले मैच में चालीस रन बनाया, दो ओवरों की गेंदबाजी करवाते हुए दो विकेट लिए। इसका ओवरऑल रिकॉर्ड देखें तो इक्कीस मैचों का, जिसमें छः सौ इकसठ रन बनाए और इक्यावन की एवरेज से और बत्तीस ओवरों की गेंदबाजी करवाते हुए अट्ठारह विकेट लिए। इसके बाद है सिमरनजीत सिंह। यह एक अच्छा बैट्समैन है, पर बैटिंग ऑर्डर इसका खूब नीचे है, अगर ऊपर बैटिंग करता है तो आपके लिए इंपॉर्टेंट है, लेकिन फिलहाल ये नीचे बैटिंग कर रहा है इसलिए अपनी अपन इसको नहीं लेंगे। पहले मैच में बत्तीस रन की अच्छी पारी खेली है। ओवरऑल रिकॉर्ड देखें तो बाईस मैचों का, जिसमें तीन सौ तेरह रन बनाए इकतीस की एवरेज से। अगर ये ऊपर बैटिंग करेगा तो ये आपके इंपॉर्टेंट है। फर्स्ट बैटिंग में आप इसको ट्राई कर सकते हो, सेकंड बैटिंग में बिल्कुल भी इसको ट्राई मत करना। इसके बाद है रंजीत नारायण, जिसने पैंतालीस मैच में तीन सौ बत्तीस रन बनाए, तेरह की एवरेज से उनसाठ ओवरों की गेंदबाजी करवाते हुए बत्तीस विकेट लिए। पहले मैच में दो रन की पारी खेली। इसके बाद है सायादूर रहमान, जिसने चौहत्तर मैचों में दो सौ पैंतीस रन बनाए, एक सौ बारह ओवर की गेंदबाजी करवाते हुए पैंतीस विकेट लिए। और इसने पहले मैच में दो ओवरों की गेंदबाजी करवाते हुए एक विकेट लिया है। जुनैद खान की बात करते हैं, जुनैद खान ने 110 मैचों में सात सौ उननब्बे रन बनाए और 215 ओवरों की गेंदबाजी करवाते हुए अट्ठानवे विकेट लिए। पहले मैच में मात्र एक ओवर की गेंदबाजी करवाई थी, पहले मैच में पिट गया था इसलिए दूसरा ओवर नहीं मिला। पर आज के मैच में ये इंपॉर्टेंट है, इसका सिलेक्शन फिलहाल गिर गया है, पर इस प्लेयर को आप ध्यान में रखना, सामने टीम वीक है, मैं वापस बोल रहा हूँ, सामने वीक टीम है, तो यह एक अच्छा कैप्टनसी वाइस कैप्टनसी का चॉइस है। अगर इसकी टीम पहले बॉलिंग करवाती है तो आप इसको वाइस कैप्टनसी तो दे सकते हैं आराम से, ठीक है। इसके बाद है नितिन गंबोज, यह भी एक अच्छा बॉलर है और शुरुआत में गेंदबाजी करवाता है, ठीक है। आपके लिए मस्ट पिक प्लेयर है। पहले पहले मैच में दो ओवरों की गेंदबाजी करवाते हुए तीन विकेट लिए। ओवरऑल रिकॉर्ड देखें तो इकतालीस मैचों का, जिसमें पचहत्तर ओवर की गेंदबाजी करवाते हुए उनतीस विकेट लिए। इसके बाद है जयप्रकाश, जिसका सिलेक्शन रेट भी फिलहाल गिर गया है, उन बीस परसेंट के करीब है, और इसने भी पहले मैच में दो ओवरों की गेंदबाजी कराई जिसमें दो विकेट लेके गया। ओवरऑल रिकॉर्ड देखें तो इक्कीस मैच में अट्ठाईस ओवर की गेंदबाजी करवाते हुए पंद्रह विकेट है। बात करते हैं यहाँ से आपके लिए कौन कौन से मैन पिक है, तो कुलदीप कोहली यहाँ से आपके लिए मैन पिक है। मयंक धारजी को आप कंफर्म लेना, क्योंकि दोनों बैटिंग में दोनों कोई भी बैटिंग होगी तो यह इंपॉर्टेंट रहेगा, ठीक है। अमनदीप की अगर चेजिंग होती है तो आप इसके साथ जा सकते हैं। इसके अलावा अंकुश कुमार आपके लिए मस्ट पिक है, करणवीर, ठीक है। सिमरनजीत को ऐसे डिफरेंशियल ट्राई करना, आपकी इच्छा हो तो लेना, फिलहाल ज़्यादा उम्मीद नहीं है कि इसकी बैटिंग आएगी। रंजीत नायर बॉलिंग नहीं करा रहा इसलिए इंपॉर्टेंट नहीं है। यहाँ से सदरदूर इंपॉर्टेंट है, जुनैद खान, इसके सारे बॉलर, चारों बॉलर इंपॉर्टेंट है, ठीक है। बेंच की बात करते हैं तो बेंच पे चार प्लेयर है, तो इनमें से कोई खेलेंगे तो उसके स्टैट्स आपको हमारे टेलीग्राम चैनल पर ही मिलेंगे, इसीलिए टेलीग्राम चैनल से जुड़ना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है, जिसका लिंक हमने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में डाल रखा है। इसके बाद है दूसरी टीम की बात करते हैं अफ्योनकार हाइसर की, एस एच एस की।
जिन्हों की लास्ट मैच बहुत ही बेकार गया था, कम से कम सौ रन के मार्जिन से हारी है ये। और इन्हों की टीम के पास एक्सपीरियंस नहीं है टी टेन का, क्योंकि टर्की की टीम है और ज़्यादा एक्सपीरियंस नहीं है प्लेयरों के पास, यंग प्लेयर है सारे के सारे। तो कुछ प्लेयर के नाम दूंगा, आप उन्हीं को पिक करना जो बोलूँ उनके, जो बॉलिंग और बैटिंग दोनों प्रोवाइड करवा रहे हैं आपको, ठीक है। बात करते हैं पहले प्लेयर अहमद कोसगुन की, जिसने पहले मैच में जीरो रन की पारी खेली। ओवर टी ट्वेंटी का रिकॉर्ड देखे तो इक्कीस मैचों का, जिसमें एक सौ छप्पन रन बनाया, पैंतीस ओवर की गेंदबाजी करवाते हुए बाईस विकेट लिए, ठीक है। इसके बाद अनिल डोनमज, पहले मैच में चार रन बनाए, टी ट्वेंटी का रिकॉर्ड देखे तो अट्ठारह मैचों में बावन रन बनाए, चार ओवर की गेंदबाजी करवाते हुए सात विकेट लिए। इसके बाद है जफ़र दुर्माज, जिसने पहले मैच में आठ रन की पारी खेली, नंबर तीन पर बैटिंग करते हुए और दो ओवर की पूरी गेंदबाजी करवाई। यह आपके लिए मस्ट पिक है। और टी ट्वेंटी का रिकॉर्ड देखें तो तेरह मैच में अट्ठाईस ओवर की गेंदबाजी करवाते हुए सत्ताईस विकेट है। टी ट्वेंटी का रिकॉर्ड भी अच्छा है, तेरह मैच में सत्ताईस विकेट लिए और पहले मैच में भी इसने दो ओवरों की गेंदबाजी करवाई थी, ठीक है। इसके बाद है सलाई इलियाज, जिसने पहले मैच में जीरो रन पर आउट हो गया, नंबर चार पर बैटिंग करी थी, साथ ही दो ओवरों की पूरी गेंदबाजी करवाई थी जिसमें एक विकेट लिया था। तो यह भी आपके लिए इंपॉर्टेंट है इस टीम की तरफ से, क्योंकि ज़्यादा प्लेयर आपको इस टीम से लेने नहीं है, तो ये दो प्लेयर आपके लिए मस्ट पिक है। इसके बाद है कुरसाद दलियान, जिसने 25 मैचों में 233 रन बनाया, 35 ओवरों की गेंदबाजी करवाते हुए 14 विकेट है। इन सभी प्लेयरों के टी ट्वेंटी के रिकॉर्ड मिले हैं खाली। और पहले मैच में इसने तीन रन की पारी खेली, एक ओवर की गेंदबाजी कराई और जीरो विकेट लिए। इसके बाद है मुराद यालमीज, पहले मैच में आठ रन बनाया, दो ओवरों की गेंदबाजी करी, एक विकेट लिया। टी ट्वेंटी का रिकॉर्ड देखें तो बारह मैच में तेईस ओवरों की गेंदबाजी, उन्नीस विकेट है। इसके बाद है गोकान अल्ता, पहले मैच में तेईस रन की पारी खेली और दो विकेट लिए, दो ओवरों की गेंदबाजी करवाते हुए तीन विकेट लिए। हमने इसको पहले मैच में वाइस कैप्टन दिया था और आपने परफॉर्मेंस देख ही सकते हो। तो डिफरेंशियल के तौर पे सबसे बेहतरीन कैप्टनसी का चॉइस आप इसी टीम से इसी को समझ सकते हो, क्योंकि अच्छी खासी बॉलिंग करवाएगा और सबसे एक्सपीरियंस प्लेयर यही है इसको इनों की टीम में। बैटिंग थोड़ा नीचे आ रहा है, पर इनों की टीम अगर पहले बैटिंग करते तो आप इसको सी बी सी दे सकते हो, ठीक है। टी ट्वेंटी का रिकॉर्ड देखें तो टी टेन का रिकॉर्ड का अनुभव है इसके पास, सोलह मैच में अट्ठारह ओवर की गेंदबाजी करवाते हुए पाँच विकेट है और साथ ही पंचानवे रन बनाए। बैटिंग थोड़ा नीचे कर रहा है, पर आपके लिए इस टीम की तरफ से मस्ट पिक है। इसके बाद है मार्किन फ्लीज, जिसने जीरो रन की पारी खेली। टी ट्वेंटी का रिकॉर्ड देखा सत्ताईस मैच में तिरानवे रन और सात की एवरेज। इसके बाद है अली ओजमीर, जिसने पाँच रन की पारी खेली, बॉलिंग बैटिंग बैटिंग करी है खाली बहुत नीचे और बॉलिंग नहीं करवाई। इसके बाद है मेहमत चिन्नार, जिसने एक ओवर की गेंदबाजी कराई, विकेटलेस गया और 18 मैच में पंचानवे रन बनाए इसने, 26 ओवरों की गेंदबाजी करवाते हुए 15 विकेट लिए। इसके बाद है कैडरिकन ओरान, जिसने 19 मैचों में 25 रन बनाए, 12 ओवरों की गेंदबाजी करवाते हुए 10 विकेट लिए और पहले मैच में ना इसको बॉलिंग मिली ना बैटिंग मिली। बेंच पर इनको दो प्लेयर है तो इनमें से कोई खेलेगा तो उसके स्टेटस हम आपको टेलीग्राम चैनल पर प्रोवाइड करवा देंगे, ठीक है।
मैंने यहाँ से बता दिया आपको कौन कौन से पिक लेने हैं। यहाँ से जफ़र दुर्राज, सलाई इलियाज और नीचे से गोरखान अल्ता। और किसी आपको लेना चाहो तो मुर्ताज इलमाज को ले सकते हो। इन चारों में से इन चारों के अलावा इस टीम से आपको कोई ज़्यादा पिक नहीं करना है। बात करते हैं डेमो टीम की, तो डेमो टीम कुछ इस प्रकार है हमारी, और यह खाली डेमो टीम है। फाइनल टीम हमारे टेलीग्राम चैनल पर आपको मिलेगी। कुलदीप गोलिया, गोरखन अल्ता, मयंक दारजी, करणदीप सिंह, जुनैद खान, सदैदुर रहमान, अंकुश और जॉयल दुर्राज, जयप्रकाश, नितिन कंबोज और एस इलियाज। यह खाली डेमो टीम है, फाइनल टीम हमारे टेलीग्राम चैनल पर आपको प्रोवाइड करवा दी जाएगी, ठीक है। वीडियो को बिना स्किप करे पूरा देखना ताकि आपको दोनों टीमों के बारे में सही से जानकारी हो जाएगी, कौन सा प्लेयर लेना है कौन सा नहीं लेना, ठीक है। और हमारे टेलीग्राम चैनल से जुड़ जाना ताकि आपको हमारी फाइनल टीम प्रोवाइड हो सके। धन्यवाद।